तो गाईज आज का वीडियो होने वाला है हैंड स्टेप पार्ट टू जो होने वाला है फ्रॉग स्टेंड टू हैंड स्टेंड पहला स्टेप होने वाला है ये दूसरा स्टेप होने वाला है ये तीसरा स्टेप होने वाला है ये यही सोचा था क्या तो गाई जैसे हम सभी जानते है कि frog stand to handson खाली दो या तीन step का काम नहीं इनके बीच में थोड़े और steps है वो ही steps में आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ तो end तक रिखने तो start करते हैं वीडियो को tip से तो tip इस वीडियो का यह है कि आप legs को तभी उठा पाएंगे जब आपका जो back होगा आपके hands के comparison में parallel होगा तो जैसा इसका नाम ही है तो पहले आपको frog stand ही करना पड़ेगा तो जो frog stand होता है वो generally ऐसा होता है आपको हमेशा अपनी back को जितना चाहे उतना वर्टिकल रखनी कुछ करनी है अपवर्ड अब इस step में आपने कुछ soft अपने यहाँ पर रख देना है और अब आपने क्या करना है frog stand से head stand में जाना है इससे दो काम होंगे पहला तो आपकी shoulder में strength बनेगी दूसरा आपको movement का पता चलेगा कि आपको legs कैसे ले जाना है और इस step में आपने तो आप मुमेंटम का यूज लेना है जिसमें आपने इस तरह frog stand से इस तरह hand stand में जाना है और finally momentum को कम करते रहने जिससे आपका frog stand to hand stand और अच्छा हो जाएगा झाल चकर दो एको जाएगा झाल झाल